जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आप लोगों को मालूम है लास्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर फोर्टी तक हमने कंप्लीट कर लिए थे। आज की इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन से हम आगे के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन हमसे क्या कह रहा है, for concreting of heavily reinforced section without vibration the workability of concrete expressed as compaction factor should be. देखिए यहाँ पे हम समझेंगे कि वर्केबिलिटी क्या होता है, ठीक है, और वर्केबिलिटी को मेज़र करने के कौन-कौन से मेथड होते हैं, किन से हम वर्केबिलिटी मेजर करते हैं, और उनमें से एक मेथड होता है हमारे पास कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट। तो हमसे कह रहा है कि अगर आप कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट से कंक्रीट की वर्केबिलिटी को एक्सप्रेस कर रहे हो यानी कि मेजर कर रहे हो उसको, तो हैवीली रेनफोर्स सेक्शन के लिए, हैवीली रेनफोर्स सेक्शन के लिए जहाँ पर विदाउट वाइब्रेशन हो, तो उसके लिए कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट के अकॉर्डिंग इनमें से कौन सी वैल्यू होगी वर्केबिलिटी ऑफ कंक्रीट की। आई होप आप लोग को क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा क्या कह रहा है। फिर से आप लोग को बताता हूँ, हमको वर्केबिलिटी बतानी है कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट के अकॉर्डिंग जब हमारे पास हैवीली रेनफोर्स सेक्शन है जिसमें विदाउट वाइब्रेशन है। अब चलिए सबसे पहले देखिए सर वर्केबिलिटी, वर्केबिलिटी क्या होता है। तो वर्केबिलिटी का मतलब होता है कि कंक्रीट के साथ कितना इजीली हम वर्क कर पा रहे हैं, जितना इजीली हम कंक्रीट के साथ वर्क कर पा रहे हैं, जितना इजीली हम कंक्रीट को प्लेस कर पा रहे हैं, उसकी वर्केबिलिटी उतनी ही क्या होती है, ज़्यादा होती है। अब इस वर्केबिलिटी को मेजर करने के लिए हमारे पास कुछ मेथड होते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों से बोला था कि कमेंट भी करना, तो कुछ लोगों ने कमेंट भी करा, यार काफ़ी अच्छा लगता है जब आप लोग इतना सीरियस होते हो अपने एग्ज़ाम के प्रिपरेशन को लेकर के कि आप लोग कमेंट करते हो और बताते हो कि सर यही है, तो मालूम पड़ता है कि हाँ आप वाकई सीरियस हो। तो वर्केबिलिटी की बात करें तो फ्लो टेबल टेस्ट होता है, स्लम्प टेस्ट होता है, कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट होता है और वीवी टेस्ट होता है। ये टेस्ट होते हैं हमारे जो यूज़ करे जाते हैं वर्केबिलिटी को मेजर करने के लिए। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन फ्रेम हुआ है हमारा वो कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट से फ्रेम हुआ है। तो कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट की अगर हम बात करें तो देखिए कॉम्पैक्शन फैक्टर, पहले तो एपरेटस देख लो, कुछ इस तरीके का आप लोग का ये एपरेटस होता है कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट का, जिससे हम क्या करते हैं अपनी वर्केबिलिटी को मेजर करते हैं। अब एक तरफ देखो डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी लिखी हुई है, एक तरफ स्लम्प को तो अभी आप छोड़ो, स्लम्प में यही वैल्यू दी हुई है, लेकिन इसको अभी आप छोड़ो क्योंकि जब हम स्लम्प टेस्ट पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा। फिर कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट दिया और एक तरफ एप्लीकेशन के कब उसको हम यूज करते हैं, समझ रहे हो। तो यहाँ पे देखो हमारे पास दिया हुआ है कि यहाँ पे दो तीन कंडीशन दी हुई है। सबसे पहले देखो अगर वेरी लो वर्केबिलिटी, तो वेरी लो वर्केबिलिटी का मतलब है कि देखो अगर आप स्मॉल एपरेटस यूज़ कर रहे हो तो वैल्यू जीरो पॉइंट सेवन एट से लेकर के जीरो पॉइंट एट जीरो के बीच रहेगी। और यहाँ पे वाइब्रेटेड कंक्रीट होगी इन रोड्स और अदर लार्ज सेक्शन पर। लो वर्केबिलिटी है तो जीरो पॉइंट एट फाइव से जीरो पॉइंट एट सेवन के बीच आप इसको मान सकते हो। और यहाँ पे आप लोग की मास कंक्रीट फाउंडेशन रहेगी विदाउट वाइब्रेशन। फिर उसके बाद जो आता है मीडियम के लिए तो जीरो पॉइंट नाइन टू से लेकर के जीरो पॉइंट नाइन थ्री, जहाँ पे नॉर्मल रेनफोर्समेंट वर्क रहेगा without vibration and heavily reinforce section, जो हमसे क्वेश्चन में पूछा है हैवीली रेनफोर्स सेक्शन रहेगा और विदाउट वाइब्रेशन रहेगा, तो उसके लिए जो हमारी वैल्यू होगी वो कितनी होगी, जीरो पॉइंट नाइन टू से लेकर के जीरो पॉइंट नाइन थ्री तक हमारे पास ये होने वाली है।
और हाई के लिए बात करें तो जीरो पॉइंट नाइन फाइव से नाइन सिक्स तक ये आप लोग की रहेगी। क्लियर है। तो यहाँ पे देखिए अगर हम बात करें तो हमारे लिए वैल्यू कितनी हो जाएगी, एबव हो जाएगी जीरो पॉइंट नाइन टू से, क्योंकि हैवीली रेनफोर्स सेक्शन है और विदाउट वाइब्रेशन है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट नाइन टू बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में हमसे क्या क्या बोल रहा है, maximum quantity of water needed per fifty kilogram of cement for M fifteen grade of concrete. देखिए M fifteen grade of concrete हम यूज कर रहे हैं अपना, तो हमको बताना मैक्सिमम वाटर कितना रिक्वायर्ड होगा पर फिफ्टी किलोग्राम ऑफ सीमेंट। तो देखिए इसके लिए हमें क्या है, वाटर सीमेंट रेशियो हमें पता होना चाहिए। अगर वाटर सीमेंट रेशियो पता होगा तो सीमेंट हमको मालूम है फिफ्टी किलोग्राम है, तो उसके लिए हम वाटर का अमाउंट अपना कैलकुलेट कर लेंगे, है कि नहीं। तो चलिए इसके लिए मैं आप लोगों को देखिए सबसे पहले क्या है पर फिफ्टी किलोग्राम आप लोगों को बताता हूँ कि कितना हमारा क्या है रेशियो होता है। तो देखो एम फिफ्टीन ग्रेड के लिए अगर हम बात करें, एम फाइव ग्रेड के लिए तो water cement ratio one point two होता है, एम सेवन पॉइंट फाइव के लिए कितना होता है जीरो पॉइंट नाइन होता है, एम टेन के लिए जीरो पॉइंट सिक्स एट होता है, और एम फिफ्टीन के लिए जीरो पॉइंट सिक्स फोर होता है, और एम ट्वेंटी के लिए जीरो पॉइंट सिक्स जीरो होता है। तो हमसे बात कर रहा है एम फिफ्टीन के लिए, तो एम फिफ्टीन के लिए जो वाटर सीमेंट रेशियो है कितना होता है जीरो पॉइंट सिक्स फोर। तो देखिए एम फिफ्टीन ग्रेड के लिए जो वाटर सीमेंट रेशियो है वो कितना हुआ जीरो पॉइंट सिक्स फोर हुआ। तो वाटर सीमेंट रेशियो अगर जीरो पॉइंट सिक्स फोर हुआ तो वाटर हमको कैलकुलेट करना, सीमेंट हमें फिफ्टी किलोग्राम दिया हुआ जीरो पॉइंट सिक्स फोर, तो यहाँ से जब वाटर निकालेंगे तो zero point six four into fifty हो गया, और सोल्व करने के बाद आप लोग का कितना जाएगा थर्टी टू किलोग्राम आ जाएगा। यानी कि हमको वाटर कितना रिक्वायर्ड होगा, तो वाटर रिक्वायर्ड होगा थर्टी टू किलोग्राम या थर्टी टू लीटर हम उसको बोल सकते हैं। तो सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty three, in case of hand mixing of concrete the extra cement of the extra cement to be added. देखिए हमारे पास कंक्रीट होती है, जब कंक्रीट हमारे पास प्रिपेयर करी जाती है तो इसमें बाइंडिंग मटेरियल भी होता है, fine aggregate, coarse aggregate, admixture, water. तो इन सबको क्या होता है हमें मिक्स करना होता है। इन सबको क्या करना होता है मिक्स, यानी कि इन सबको मिक्स करके हमें क्या बनाना होता है, इनका पेस्ट बनाना होता है। तो मिक्सिंग के हमारे पास दो तरीके होते हैं, एक होता है हमारे पास हैंड मिक्सिंग और दूसरा होता है हमारे पास मशीन मिक्सिंग। ठीक है, या तो हम हैंड मिक्सिंग करें या फिर हम क्या करें मशीन मिक्सिंग करें। तो इसमें कह रहा है कि अगर हम हैंड मिक्सिंग कर रहे हैं, कौन सी मिक्सिंग कर रहे हैं, हैंड मिक्सिंग कर रहे हैं, तो हमें कितना एक्स्ट्रा सीमेंट ऐड करना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं इसका मतलब एक चीज़ तो हमारे लिए यही क्लियर होगी कि जब भी हम हैंड मिक्सिंग करेंगे तो हमें कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा सीमेंट ऐड करना पड़ेगा, है कि नहीं। अब वो कितना करते हैं तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ।
देखिए मिक्सिंग दो तरीके की होती है, मैंने आपको बता दिया। देखिए जो आप लोग की हैंड मिक्सिंग होती है, पहली चीज़ तो हैंड मिक्सिंग जो अलाउ करी जाती है वो स्मॉल वर्क्स के लिए आप लोग की अलाउ करी जाती है, या फिर इंपॉर्टेंट वर्क्स के लिए हैंड मिक्सिंग अडॉप्ट करी जाती है। और it is advisable for ten percent use ten percent more cement than specified, यानी कि जितना भी सीमेंट हमको स्पेसिफाइड होगा, जितना भी हमको मालूम होगा कि इतना सीमेंट इतना सीमेंट हमको रिक्वायर्ड है, लेकिन अगर आप वहाँ पे हैंड मिक्सिंग कर रहे हो तो उसका टेन परसेंट एक्स्ट्रा आपको देना पड़ेगा। तो हैंड मिक्सिंग में कितना देते हैं, टेन परसेंट। वहीं पर अगर हम बात करें किसकी, मशीन मिक्सिंग की, तो मशीन मिक्सिंग किससे करते हैं, तो हम एक रिवॉल्विंग ड्रम होता है हमारा, रिवॉल्विंग ड्रम या फिर टिल्टिंग मशीन भी हम इसको बोलते हैं, टिल्टिंग मशीन भी हम इसको बोलते हैं। तो ये हमारी होती है जो यूज करी जाती है मशीन मिक्सिंग के लिए। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, टेन परसेंट। तो फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसमें कुछ समझने ऐसा है नहीं, तो आप इसको याद रखेंगे कि कितना वाटर हमको रिक्वायर्ड होता है हैंड मिक्सिंग में, टेन परसेंट। ये देखिए इस तरीके से आप लोग की हैंड मिक्सिंग जो है वो डन करी जाती है। आप लोग को अगर इमेज से क्लियर हो पा रहा हो तो हैंड मिक्सिंग करते हैं। दूसरा मशीन मिक्सिंग होता है, तो इस तरीके का क्या होता है हमारे पास, रिवॉल्विंग ड्रम होता है जिससे हम अपनी मशीन मिक्सिंग को परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर। यहाँ पे कह रहा है कि for wall, column and vertical faces of all structure member the form work is generally removed after. यानी कि देखिए हमारे पास सबसे पहले तो सर हमको यही समझना होगा कि फॉर्म वर्क क्या होता है, फॉर्म वर्क क्या होता है, फिर वॉल, कॉलम और वर्टिकल फेसेस से स्ट्रक्चर के कितने टाइम बाद हम उसको रिमूव कर देते हैं। तो देखिए फॉर्म वर्क की अगर हम बात करें तो फॉर्म वर्क क्या होता है, आपने देखा होगा कि एक फ्रेम स्ट्रक्चर होती है, क्या होती है, एक फ्रेम, टेम्पररी हम इसको बोल सकते हैं, टेम्पररी, टेम्पररी फ्रेम स्ट्रक्चर होती है। आपने देखा होगा जब RCC का मेंबर कोई कास्ट करा जाता है, जैसे कोई बीम बनाना है तो बीम बनाना है तो बीम बनाने के लिए आपने देखा होगा पहले उसका एक फ्रेम तैयार करा जाता है। क्या इस तरीके से फ्रेम तैयार होता है, उसका फ्रेम होता है। फिर उसके अंदर क्या करते हैं हम अपनी कंक्रीट को पोर कर देते हैं, कंक्रीट को क्या कर देते हैं, पोर कर देते हैं, ठीक है। तो फिर कंक्रीट को जब पोर कर देते हैं तो जब हमारी कंक्रीट सेट हो जाती है तो ये जो फ्रेम हमने बनाया था, अब ये फ्रेम आप लोग का किसका, वुड का भी हो सकता है या आप लोग का स्टील का भी हो सकता है या आप लोग का एलुमिनियम का भी हो सकता है, ये किसी भी मटेरियल का आप लोग का बना हुआ हो सकता है जो फ्रेम होता है, ठीक है। आजकल अगर बात करें आजकल क्या यूज करा जाता है फॉर्म वर्क के लिए, तो फॉर्म वर्क के लिए माइवान शटरिंग आती है, आपने सुना होगा शटरिंग करके सुना है ना, जो शटरिंग होती है ना उसी को एक्चुअली हम फॉर्म वर्क बोलते हैं। तो माइवान शटरिंग आती है जो आजकल यूज करी जाती है साइट पर, जो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग होती है दस बीस पचास मंजिल की, तो उनमें जो हम यूज करते हैं वो माइवान शटरिंग अपनी यूज करते हैं।
तो फॉर्म वर्क कुछ भी नहीं है, लोकल लैंग्वेज में हम अपना इसको शटरिंग भी बोलते हैं। तो जो शटरिंग होती है ना एक तरीके से उसको आप समझ सकते हो फॉर्म वर्क होता है। अब देखो इसको फॉर्म वर्क को हटाने का जो काम होता है वो वॉल से, कॉलम से और वर्टिकल फेसेस से अलग अलग होता है, ठीक है। अलग अलग डेज में हो सकता है, किसी से भी अलग अलग कंडीशन में। तो पहले आप देखो समझो, ये समझो, ये आपका फॉर्म वर्क है। देखो यहाँ पे आप लोगों ने ये लगाया हुआ है, वुड का पोर्शन हो सकता है, ठीक है, वुड हो सकता है या माइवान सेटरिंग आपकी हो सकती है। तो आपने पहले इसको बना दिया, फिर इसके बाद आपने इसके अंदर कंक्रीट डाल दी, कंक्रीट जैसी सेट होगी अब इसको आप हटा दोगे तो आपकी जो वॉल है वो बन करके तैयार हो जाएगी, ठीक है। इसी को बोलते हैं फॉर्म वर्क। अब इसकी क्या होती है, अलग अलग सिचुएशन होती हैं। सबसे पहले तो हम इसको तब हम इसको हटाते हैं जब सफिशिएंट हार्डनेस मिल जाए। और सफिशिएंट हार्डनेस जो है, अगर वॉल, कॉलम और वर्टिकल साइड्स या बीम की बात करें, बीम के जो फेस, वॉल, कॉलम या फिर वर्टिकल साइड्स होती हैं उसके लिए 24 से 48 आवर्स का टाइम होता है। स्लैब्स के लिए थ्री डेज़ का होता है और बीम के लिए सेवन डेज़ का होता है नॉर्मल कंडीशन में। लेकिन अगर आपके पास प्रॉप्स ऑफ स्लैब है तो उस केस में कंडीशन रखी गई, अगर स्लैब की स्पेनिंग जो है वो 4.5 मीटर तक है तो सेवन डेज़ में हटा देंगे, और उससे ज़्यादा है 4.5 मीटर से तो आप 14 डेज़ में हटाएंगे। लेकिन आपके पास क्या है, प्रॉप, स्लैब एंड आर्चेज हैं, दोनों का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। तो उस केस में बीम और आर्चेज की अगर बात हो रही है और जिसकी स्पेन जो है आप लोग की वो सिक्स मीटर है तो आप लोग उसको फोर्टीन डेज़ में हटाओगे फॉर्म वर्क को। और जो आपका बीम और आर्चेज है और वो इसकी स्पेन लेकिन सिक्स मीटर से ज़्यादा है तो आप उसको ट्वेंटी वन डेज़ में हटाओगे। तो एक तरीके से आप ये भी कह सकते हो कि स्पेन के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है और जो हमारा स्ट्रक्चर मेंबर है वो कौन सा उसके ऊपर भी डिपेंड कर रहा है। तो अभी सर क्वेश्चन में कौन सा पूछा गया है, तो अभी पूछा गया वॉल के लिए, कॉलम के लिए, वर्टिकल साइड्स के लिए जो बीम की होती है उनके लिए कितना टाइम होता है। तो ट्वेंटी फोर से फोर्टी एट आवर यानी कि एक से दो दिन का लगभग ये टाइम आप लोग का होता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव। इसमें क्या बोला, the individual vibration between test strength of a sample should not be more than. देखिए हमसे कह रहा है कि individual vibration between, sorry vibration नहीं variation, individual variation between test strength of sample should not be more than. देखिए हमारे पास क्या है, अगर मान लीजिए कि हमने क्यूब प्रिपेयर करें, क्यूब प्रिपेयर करें और उनकी हम स्ट्रेंथ को टेस्ट कर रहे हैं, उनकी क्या है जो स्ट्रेंथ है उसको हम टेस्ट कर रहे हैं, तो एक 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 से दूसरे, दूसरे से तीसरे और तीसरे से चौथे सैंपल के बीच अगर हम देखें तो कितना से ज़्यादा वेरिएशन नहीं देखने को मिलना चाहिए। एक सैंपल की स्ट्रेंथ को अगर हम दूसरे सैंपल की स्ट्रेंथ से कंपेयर करें तो उसमें कितने से ज़्यादा वेरिएशन हमको देखने को नहीं मिलना चाहिए। तो अगर आप इसका टिक कर रहे हो फाइव परसेंट तो गलत आंसर टिक कर रहे हो, क्योंकि फाइव परसेंट वैल्यू आप डिसाइड करते हो जब आप क्या करते हो, उसकी करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ को निकालते हो। कौन सी स्ट्रेंथ को निकालते हो, करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ को निकालते हो। तो आपको मालूम होगा बीटा डिस्ट्रीब्यूशन कर्व आप बनाते हो इस तरीके से, तो आप डिसाइड करते हो एक बाउंड्री को, बोलते हो कि ये आप लोग की वो बाउंड्री अगर इससे नीचे फाइव परसेंट रिजल्ट फेल हो रहे हो, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट जो इससे ज़्यादा है, तो ये बाउंड्री हमको बताती है कि हाँ, ये हमारी करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ होगी। और ये जो होती है इसको one point six five sigma बोलते हैं। तो यहाँ से ये हमारे पास मीन स्ट्रेंथ होती है जो कि एफ सी के प्लस के वन पॉइंट सिक्स फाइव सिग्मा करके हमको मिलती है, ठीक है। और ये जो एक और क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि बीटा डिस्ट्रीब्यूशन कर्व का जो एरिया होता है वो हमको क्या देता है, तो एरिया जो देता है हमको नंबर ऑफ सैंपल देता है, एरिया हमको नंबर ऑफ सैंपल देता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमें ओवरऑल को नहीं पूछ रहा है कि ओवरऑल कितने क्यूब इससे कम रहने चाहिए, कितने ज़्यादा रहने चाहिए। अगर फाइव परसेंट कर रहे हो तो टिक, गलत टिक कर रहे हो। इसका मतलब ये है कि इंडिविजुअल वेरिएशन का मतलब है कि अगर हम अलग अलग हमने क्यूब प्रिपेयर करें तो इन क्यूब में अगर हम एक क्यूब की स्ट्रेंथ को दूसरे से कंपेयर करें, दूसरे को तीसरे से करें, तीसरे को चौथे से करें, तो इनकी स्ट्रेंथ में फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा वेरिएशन नहीं होना चाहिए। इंडिविजुअल मतलब अलग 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 जो है सैंपल की अगर आप स्ट्रेंथ को टेस्ट कर रहे हो तो उनमें फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा वेरिएशन नहीं होना चाहिए। तो इसका सही आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर क्या होगा, सी बिल्कुल सही आंसर होगा कि फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा वेरिएशन नहीं होना चाहिए। क्लियर है। तो मैंने यहाँ पे आप लोगों को दो तीन चीज़ें बताई, फाइव परसेंट कब यूज करते हैं, ठीक है, मीन स्ट्रेंथ कैसे निकालते हैं जो कि हमारे पास कितना होता है एफ सी के प्लस के वन पॉइंट सिक्स फाइव सिग्मा होता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर इंडिविजुअल वेरिएशन होगा तो उसमें कितना वेरिएशन हम कंसिडर करते हैं अपना सैंपल की स्ट्रेंथ में, ठीक है, तो वो प्लस माइनस फिफ्टीन परसेंट होता। तो ये मैंने आप लोगों को बता ही दिया characteristic strength, beta distribution curve जो होता है उसका जो एरिया होता है वो हमको नंबर ऑफ सैंपल देता है। ये सारी चीज़ें आप लोग को रिटर्न में मिल जाएंगी। क्लियर है। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये तो मैंने आपको बता ही दिया, जो हमारा कंक्रीट होता है ये आप लोगों का नॉन होमोजीनियस मटेरियल होता है, ठीक है, या इसको हम हेट्रोजीनियस मटेरियल भी अपना काउंट करके चलते हैं। और यहाँ पे I S four five six बोलता है कि इंडिविजुअल जो स्ट्रेंथ है उसमें जो है प्लस माइनस फिफ्टीन परसेंट ही आप ले सकते हो। क्लियर। चलिए गाइज देखिए, अब आप लोगों के लिए एक अनाउंसमेंट है कि अगर आप लोग को complete Gupta and Gupta book solution पढ़ना है, complete Gupta and Gupta book solution पढ़ना है डिटेल में, तो अभी जैसा कि आप लोग को मालूम है होली चल रही है, तो होली ऑफर एक्टिवेटेड है जिसमें वन रुपी पर डे में, वन रुपी पर डे में आप लोग को complete Gupta and Gupta book का solution plus PDF, video plus PDF, ठीक है, video plus PDF complete solution आप लोग को मिल जाएगा। जिसके लिए आप लोग को करना क्या होगा, हमारे चैनल है VIP civil Guru, same नाम से हमारा एप्लीकेशन भी है प्ले स्टोर पर, तो वो है, आप उसको डाउनलोड करके इनरोल कर लीजिए। बाकी मैंने लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, लिंक से जा कर के भी आप डाउनलोड कर सकते हो एप्लीकेशन को। वहाँ पे जा कर के आप देखिए, और उससे पहले आपको चैनल पे बहुत सारी वीडियो पड़ी हुई हैं, और भी आप जा कर के एक वीडियो देख करके मत जज कीजिएगा, दो चार पाँच आठ दस वीडियो देखिएगा, जज कीजिएगा। अगर आपको लगे अच्छा वैल्यूएबल कंटेंट है क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए तो आप जा कर के उसको ज्वाइन कर सकते हैं।
जब एक बार जा करके आप इसको ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर आप लोगों को कोर्स विजिबल हो जाएगा स्टोर में। ये कोर्स आप तभी ज्वाइन कीजिएगा जब आपने थ्योरी अच्छे से कर रखी हो। अगर आपने थ्योरी अच्छे से नहीं कर रखी हो तो थ्योरी के लिए मैं आपको बता देता हूँ, हमारा कोर्स चल रहा है one liner plus concept. One liner plus concept, इसके नाम पे मत जाना, सिर्फ वन लाइनर नहीं है। वन लाइनर के फॉर्म में यहाँ पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैंने कवर किए हुए हैं, प्रॉपर कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। कॉन्सेप्ट मतलब यहाँ पे बेसिक टू एडवांस है, लेकिन हाँ ये है कि उतना ज़्यादा तो डिटेल में नहीं है, लेकिन उतना ज़्यादा है कि एग्जाम में आप ईएससी तक के क्वेश्चन बना लोगे, ठीक है, इंजीनियरिंग सर्विस तक के क्वेश्चन आप बना लोगे, ये मैं आप लोग को गारंटी दे रहा हूँ। इतना बेसिक टू एडवांस है, तो यहाँ पे भी आप लोगों का होली ओवर एक्टिवेटेड है, तो आप जा करके वहाँ पे उसको विजिट कर सकते हो। बाकी मैंने आप लोगों को टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया है, ऐसा कि कुछ लोगों पर नोटिफिकेशन नहीं पहुँचता है कि सर कब वीडियो आती कब नहीं आती है, या फिर कोई भी पीडीएफ होती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देता हूँ, या फिर कोई जॉब नोटिफिकेशन आता है तो बिजी रहता हूँ तो मैं मतलब चैनल पर वीडियो तो नहीं बना पाता, लेकिन कोई भी गवर्नमेंट जॉब आती है सिविल इंजीनियर्स के लिए तो वो मैं वहाँ पर अपलोड कर देता हूँ। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे दिया हुआ उसको भी आप ज्वाइन कर लेना। चलो ठीक है, आप लोग का यहाँ पे मैंने दो मिनट ले लिए। अब चलो क्वेश्चन पे हम अपना जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स। इसमें बोल रहा है कि one of the criteria for the effective depth of flange of T beam is. देखिए हमसे कह रहा है कि हमारे पास टी बीम है, ठीक है, तो टी बीम की जो फ्लैंज है उसके लिए हमें इफेक्टिव विड्थ का फॉर्मूला हमको गिवन है। इफेक्टिव विड्थ का फॉर्मूला कितना है हमारे पास, L naught upon six plus के बी ई प्लस के सिक्स डी एफ, ठीक है। यहाँ पे डी एफ जो है हमारे पास डेप्थ ऑफ फ्लेंज होती है, बी आप लोग की विड्थ ऑफ वेब होती है, इसको बी डब्ल्यू भी आप लिख सकते हो। यहाँ पे एल नोट आप लोग को, बी एफ आप लोग को मैंने बता ही दिया इफेक्टिव विड्थ होती है। तो यहाँ पे पूछा है कि एल नोट जो है ये एल नोट क्या है, एल नोट हमको बताना है। तो सबसे पहले तो हमको इफेक्टिव विड्थ पता होनी चाहिए। तो इफेक्टिव विड्थ की अगर हम बात करें तो हमको मालूम है ये हमारे पास क्या है, टी सेक्शन है, ये हमारे पास क्या टी सेक्शन है, ठीक है। तो टी सेक्शन की ये जो होगी इसको हम बोलेंगे ओवरऑल विड्थ, ये हमारे पास ओवरऑल विड्थ होगी। लेकिन अब देखो ये अगर टी बीम है तो ऐसा तो है नहीं कि टी बीम की ओवरऑल विड्थ पर लोड आ रहा हो, तो जितनी विड्थ पर लोड आता है, जितनी विड्थ पर लोड आता है या फिर जितनी इफेक्टिव होती है आप लोगों की, उसको हम क्या बोलते हैं, इफेक्टिव विड्थ बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, बी एफ, ठीक है। तो बी एफ क्या होगी, इफेक्टिव विड्थ, यानी कि टी बीम की जो विड्थ है उस पर, फ्लेंज की जो विड्थ है उस पर कितनी पे लोड आ रहा है, जितनी विड्थ पर लोड आता है उसको हम क्या बोलते हैं, इफेक्टिव विड्थ बोलते हैं। तो I hope आप लोगों को पहले ही क्लियर होगा इफेक्टिव विड्थ क्या होता है। दूसरी चीज़ यहाँ पे हमको एल नोट बताना है, एल नोट क्या होता है। तो देखो एल नोट जो होता है आप लोग का, इसको हम इफेक्टिव स्पैन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको, इफेक्टिव स्पैन भी। जब आप पढ़ोगे ना तो आपको मालूम पड़ेगा कि हम इसको क्या बोलते हैं, इफेक्टिव स्पैन भी अपना बोल देते हैं। अब इफेक्टिव स्पैन बोल देते थे उसके अकॉर्डिंग तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाना चाहिए, क्योंकि उसने एल नोट पूछा, एल नोट क्या होगा। लेकिन ये मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर हमको चूज़ करना होता है, तो इसको हम इफेक्टिव स्पैन बोल तो देते हैं, लेकिन एक्चुअल में होती क्या है ये, तो होती क्या है, अगर सपोज हमारे पास क्या है, ये कोई सिंपली सपोर्टेड बीम है और इस पर हमारा क्या है, यूडीएल लगा हुआ। अब सपोज इसका जो आपका क्रॉस सेक्शन है वो टी क्रॉस सेक्शन भी हो सकता है, बीम का जो क्रॉस सेक्शन है वो टी भी हो सकता है, लेकिन सिंपली सपोर्टेड यूडीएल लगा हुआ। तो जब आप इसका बेंडिंग मोमेंट बनाओगे तो बेंडिंग मोमेंट कुछ इस तरीके से आएगा और ये पॉइंट और ये पॉइंट जो होंगे, दो पॉइंट वो पॉइंट होंगे जहाँ पर आप लोग का बेंडिंग मोमेंट जीरो होगा। तो वो पॉइंट, वो टू पॉइंट जो जहाँ पर हमारा बेंडिंग मोमेंट जीरो होता है तो उनके बीच की जो डिस्टेंस होती है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, एल नोट बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं हम, एल नोट बोलते हैं, ठीक है, जिसको हम क्लियर डिस्टेंस भी अपना बोल देते हैं। तो I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। यहाँ पे क्लियर डिस्टेंस क्या होता है, तो दो बेंडिंग मोमेंट जो होते हैं, जहाँ पर दो पॉइंट जहाँ पर बेंडिंग मोमेंट जीरो होता है, उनके बीच की जो डिस्टेंस होती है उसको हम एल नोट बोलते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, the distance between points of zero moment in the beam. तो एक बीम है उसमें जीरो मोमेंट के जो पॉइंट होंगे वो हमारे पास क्या होगा, एल नोट होगा। क्लियर। अब देखिए ये हमारे पास क्या है, मैंने आप लोगों को दिखाया हुआ टी सेक्शन है, दो टी सेक्शन है हमारे पास, एक टी सेक्शन ये है और एक टी सेक्शन ये। तो टी सेक्शन अगर सिंगल है, सिंगल फॉर्म में बना हुआ है, खाली एक ही बना हुआ है, तो उसको हम बोलते हैं आइसोलेटेड, आइसोलेटेड सेक्शन, ठीक है, एक ही सेक्शन बना हुआ है। और अगर कंबाइन है तो उसको हम कंबाइन सेक्शन बोलते हैं। तो यहाँ पर आप लोग कंबाइन फॉर्म में है तो देखो एक टी सेक्शन ये है आप लोग का, ठीक है, और दूसरा टी सेक्शन ये, ये इसकी क्या होगी, इधर स्पैन होगी, ठीक है। तो इसी स्पैन पर जब हम बेंडिंग मोमेंट निकालेंगे तो दो पॉइंट हमको ऐसे मिलेंगे जहाँ पर बेंडिंग मोमेंट आपका जीरो होगा। तो जहाँ पर बेंडिंग मोमेंट जीरो होगा उनके बीच की डिस्टेंस होगी, उसको हम क्या बोल देंगे, एल नोट बोल देंगे। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 47। इसमें क्या कह रहा है, for a cantilever of effective depth of 0.5 metre, हमारे पास एक कैंटिलीवर बीम है, उसकी इफेक्टिव डेप्थ कितनी है, 0.5 मीटर है। The maximum span of satisfy vertical deflection limit is, हमको बताना है कि जो मैक्सिमम स्पैन होगी, मैक्सिमम स्पैन की वैल्यू बतानी, मैक्सिमम स्पैन कितना हो सकता है हमारा, ठीक है, जो वर्टिकल डिफ्लेक्शन लिमिट को कंसिडर कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमको कहने का मतलब ये डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया को कंसिडर करना है। और आपको मालूम है जब हम एल एस एम मेथड पढ़ते हैं तो उसमें दो क्राइटेरिया पढ़ते हैं हम। एक तो होता है हमारे पास limit state of collapse, limit state of collapse हम पढ़ते हैं, कोलैप्स पढ़ते हैं, और दूसरा होता है limit state method of deflection, ठीक है। तो यहाँ पर deflection, limit state of deflection he limit state of serviceability, कौन सा पढ़ते हैं, लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी। तो इस सर्विसिबिलिटी में ही आता है हमारा डिफ्लेक्शन, क्या आता है, डिफ्लेक्शन, ठीक है। तो इसकी हम बात करते हैं पहले इसके बारे में I S code बोलता क्या है। तो देखिए इसके लिए I S code बोलता है आपका कि अगर आपकी जो स्पैन है, जो स्पैन है वो टेन मीटर तक है, या फिर आप ये बोलो कि स्पैन जो है वो लेस देन इक्वल टू कितना, टेन मीटर है, तो उस केस में कैंटिलीवर बीम है, सिंपली सपोर्टेड बीम है या कंटिन्यूस बीम है, तो उसके लिए एल इफेक्टिव अपॉन डेप्थ का जो रेशियो है वो लेस देन इक्वल टू होगा सेवन के लिए, सेवन से कैंटिलीवर के केस में, लेस देन इक्वल टू होगा ट्वेंटी सिंपली सपोर्टेड के केस में, और लेस देन इक्वल टू होगा twenty six in case of continuous beam के केस में।
वहीं पर अगर आपकी मान लो स्पैन टेन मीटर से ज़्यादा होगी, हो सकता है सर स्पैन, चलो आपने यहाँ पे कहा less than equal to ten metre है, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है span less greater than equal to ten metre हो। तो इस केस में इन्होंने बोल रखा है कि इस केस में आपकी जो इफेक्टिव लेंथ अपॉन जो इफेक्टिव डेप्थ होगी, डेप्थ का रेशियो होगा वो लेस देन होगा, किससे लेस देन होगा, लेस देन इक्वल टू होगा जो आपकी वैल्यू है। सपोज अगर हम बात करें किसके लिए, सिंपली सपोर्टेड के लिए, तो सिंपली सपोर्टेड के लिए वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी। तो इन्होंने बोला कि जो वैल्यू होगी उसमें आप क्या करोगे, टेन बाई स्पेन से, टेन बाई स्पेन से मल्टीप्लाई करा दोगे, फिर कंपेयर करोगे। यानी कि जो भी इनमें से वैल्यू होगी, अगर स्पेन आप लोग की टेन मीटर से ज़्यादा है तो इन्हीं वैल्यूज़ को उठाना है आपको, ठीक है। तो इन्हीं वैल्यूज़ को उठाया हमने, फिर आपको करना क्या है, जो वैल्यू होगी उसमें टेन बाई स्पेन से मल्टीप्लाई करा देनी, फिर कंपेयर करोगे आप, तो आप लोग का क्या है, अगर स्पेन टेन मीटर से ज़्यादा है तो आप वहाँ पे एल इफेक्टिव लेंथ अपनी कैलकुलेट कर पाओगे, ठीक है। तो अभी तो यहाँ पे हमारे पास देखो जो स्पेन है वो कितनी है, यहाँ पे कुछ दी नहीं है, स्पेन हमसे कैलकुलेट करवाई है, केवल इफेक्टिव डेप्थ दी हुई है, तो हम अपनी नॉर्मल कंडीशन मान करके चलेंगे। तो उन्होंने बोला कैंटिलीवर बीम है, तो कैंटिलीवर बीम के केस में हमारी जो स्पेन टू इफेक्टिव डेप्थ का रेशियो होगा वो कितना होगा, तो वो होगा L effective upon D less than equal to कितना होगा, सेवन, ठीक है। तो एल इफेक्टिव अपॉन यहाँ पे इफेक्टिव डेप्थ कितना दिया हुआ, zero point five less than equal to seven, तो यहाँ से इफेक्टिव लेंथ अगर निकालेंगे तो कितना जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव, सात पंजे पैंतीस होते हैं ना, तो कितना जाएगा थ्री पॉइंट फाइव हमारे पास इतने मीटर आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट। इसमें क्या बोल रहा है, for a simply supported beam. कैसा बीम है, सिंपली सपोर्टेड बीम है, और स्पेन भी कितनी है, फिफ्टीन मीटर है, यानी कि द मिनिमम इफेक्टिव डेप्थ, हमको इफेक्टिव डेप्थ अपनी बतानी है कितनी होगी to satisfy the vertical deflection limit, और यहाँ पे वर्टिकल डिफ्लेक्शन लिमिट लगानी। अब देखो स्पेन जो हो गई यहाँ पे हमारी फिफ्टीन मीटर है, यानी कि ग्रेटर देन टेन मीटर है। अगर टेन मीटर से ज़्यादा है तो effective depth upon effective length upon depth का जो रेशियो है सिंपली सपोर्टेड के केस में कितना होना चाहिए, लेस देन ट्वेंटी होना चाहिए। लेकिन अगर स्पेन टेन मीटर से ज़्यादा है तो हम क्या करेंगे, टेन बाई स्पेन से मल्टीप्लाई कराएंगे इसको, तो ये कितना आएगा, इफेक्टिव लेंथ, एक काम करो इफेक्टिव लेंथ हमको गिवन है, इफेक्टिव लेंथ कितनी है फिफ्टीन मीटर अपॉन इसको फिफ्टीन हंड्रेड एम एम में कर लो, एम एम में आंसर दे रखा तो फिफ्टीन हंड्रेड हो गया, और नीचे कितना आएगा डी, और लेस देन इक्वल टू कितना हो जाएगा टू हंड्रेड अपॉन स्पैन कितना है, स्पैन है फिफ्टीन, सही है। तो इसको जब आप सोल्व करोगे तो यहाँ से सोल्व करने के बाद आप लोग का क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट में ऑप्शन आ जाएगा आप लोग का eleven hundred twenty five M M, कितना आ जाएगा eleven hundred twenty five M M, ठीक है। तो कौन से ऑप्शन में eleven hundred twenty five M M जो आप लोग का मोर देन वन मीटर, तो सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। आपको सॉल्यूशन भी इसका दिखा देता हूँ, ये देखो ठीक है। तो ये आप लोग का ट्वेंटी था, टेन बाई स्पेन से multiply twenty hundred upon span fifteen था, इसको सोल्व करा तो ये आया। अब यहाँ से स्पेन तो हमको मालूम है फिफ्टीन, चलो एम एम में मत करो क्योंकि आंसर आप लोगों का मोर देन वन मीटर आ रहा है, ठीक है। तो ये आप लोग को नीचे आ जाएगा, डी निकालोगे तो मोर देन वन मीटर आएगा। ये एम एम में सोल्व करोगे तो eleven hundred twenty five M M आएगा। सोल्व कर लेना, मैंने सोल्व करके रखा हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन। फोर्टी नाइन में हमसे क्या बोला, for continuous slab of three metre by three point five metre size the minimum overall depth of slab to satisfy deflection criteria. देखिए यहाँ पे भी हमसे कंटिन्यूस स्लैब की बात कर रहा है, तो देखो बीम के केस में और स्लैब के केस में जो डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया होता है वो सेम होता है, यानी कि लेस देन सेवन होना चाहिए कैंटिलीवर के केस में, और साथ में अगर हम बात करें तो सिंपली सपोर्टेड केस में ट्वेंटी और कंटिन्यूस के केस में आप लोगों का ट्वेंटी सिक्स। तो इस तरीके से हमारे पास होता है। तो सेम क्राइटेरिया हमारा यहाँ पे भी वो रखा जाता है, जो सेम क्राइटेरिया बीम के लिए होता है वही स्लैब के लिए होता है। लेकिन कंडीशन यहाँ पे ये होती है कि आपकी पहले हमको ये चेक करना पड़ेगा इसमें कि स्लैब हमारे पास वन वे है कि टू वे स्लैब है, स्लैब वन वे स्लैब है कि टू वे स्लैब है। अब अगर हमारे पास कोई भी स्लैब अगर दी हुई है, सपोज ये स्लैब दी हुई है, तो ये स्लैब अगर है तो एल एक्स ये हमारे पास शॉर्टर स्पैन, ये हमारे पास लॉन्गर स्पैन। तो हम करेंगे क्या, लॉन्गर बाई शॉर्टर करेंगे, तो जब इसको सोल्व करेंगे तो ये वैल्यू आई one point one six seven, इसका मतलब लेस देन टू है, तो लेस देन टू है तो इसका मतलब ये स्लैब कैसी होगी हमारे पास, टू वे स्लैब। कैसी होगी, टू वे। अगर ग्रेटर देन इक्वल टू आ जाता, greater than equal to two आ जाता तो हमारे पास कैसी हो जाती, वन वे स्लैब हो जाती। कैसी हो जाती, वन वे। तो ये हमारे पास टू वे स्लैब है। तो टू वे स्लैब के केस में जो डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया होता है, टू वे स्लैब के केस में जो डिफ्लेक्शन क्राइटेरिया होता है वो कुछ इस तरीके से होता है कि सिंपली सपोर्टेड के केस में एल अपॉन डी जो है वो थर्टी फाइव के इक्वल होगा या लेस देन होगा, कंटिन्यूस के केस में एल बाई डी का रेशियो फोर्टी होगा और कैंटिलीवर के केस में ट्वेल्व होगा। तो यहाँ पे हमसे किसकी बात करी उसने, कंटिन्यूस की, इसकी बात करी कंटिन्यूस की। तो कंटिन्यूस केस में एल अपॉन डी का रेशियो कितना हो जाएगा, फोर्टी हो जाएगा। तो एल उसने बोला थ्री, क्योंकि three metre by three point five metre की स्लैब है, तो ये लंबाई होगी, ये चौड़ाई होगी, तो लंबाई कितनी आ गई थ्री, डी, तो यहाँ से आप मीटर में है तो इसको एम एम में कर लो, तो जब सोल्व करोगे तो कितना जाएगा सेवेंटी फाइव एम एम। तो यहाँ से इफेक्टिव डेप्थ हमारे पास कितनी आ जाएगी उसकी, सेवेंटी फाइव एम एम आ जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। इसमें हमसे क्या कह रहा है, according to I S four five six nineteen seventy eight the flexural strength of concrete. हमें बताना है कि फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ जो होती है कंक्रीट की वो कितनी होती है। तो देखो यार, ये तो मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन में फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ जो होती है, जो एफ सी आर होती है वो zero point seven hundred root F C के होती है, यानी कि ये क्या होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है square root of characteristic strength के। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी square root of कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के हम उसको बोल सकते हैं। तो सही आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आप लोग का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का, ठीक है। ये मैं आप लोगों को पहले कई बार बता चुका हूँ। और देखो जैसा कि मैंने आप लोगों को बोला था कुछ स्टूडेंट हैं जो वो सीरियस हैं, जैसे महेश करके थे, उन्होंने हमारे जवाब दिया था जो क्वेश्चन पूछा था। तो आप लोग भी अगर जवाब दोगे तो नेक्स्ट वीडियो में क्या आप लोग का भी नाम लिया जाएगा। तो जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं यार उनको आप जवाब दिया करो, ठीक है ना। तो आप लोग क्या है कि मैं आप लोग को थोड़ा सा एक क्वेश्चन दे रहा हूँ। एक क्वेश्चन ये है कि अगर एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड है, एम थर्टी ग्रेड है, एम फोर्टी ग्रेड है, तो इन ग्रेड में इनकी करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ कितनी होगी मेगा पास्कल में, किसमें बतानी, मेगा पास्कल में, ठीक है। तो मेगा पास्कल में एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड की, एम थर्टी ग्रेड की, एम फोर्टी ग्रेड की आपको करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ बतानी है। जो बताएगा उसको क्या है, अ, उसका नाम लिया जाएगा नेक्स्ट वीडियो में, उसका स्क्रीनशॉट लेकर के भी मैं यहाँ पे लगाऊंगा वीडियो में, क्लियर है। तो जो जो लोग बताएंगे तो देखेंगे उनका नाम लेंगे। और हाँ, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप जाकर के एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। आप लोग को वाकई यहाँ पे बेनिफिशियल रहेगा ये, आप लोग को ज़रूर अपने आप में इंप्रूवमेंट नज़र आएगा। और वन रुपी पर डे में यार क्या मिलता है, वन रुपी पर डे में आप लोगों को सिविल इंजीनियरिंग पढ़ने को मिल रही है, यानी कि एक साल के लिए केवल तीन सौ पैंसठ रुपये में। मुझे नहीं लगता इससे सस्ता कुछ हो पाएगा। होली ऑफर है ये, सिर्फ आज आज और एक्टिवेट रहेगा, तो आप जा करके इसको इनरोल कर सकते हो। Thank you so much guys for watching this video.